टेलीग्राम नहीं हो तो WhatsApp Channel ज्वाइन कर लेना। saurashtra cricket association Rajkot का मैदान है और ये जो स्टेडियम है ना आपको लॉर्ड्स की झलकी देता है। क्यों देता है मैं बताता हूँ, चलो आपको फोटो देखिए आप, ये स्टेडियम की फोटो देख के आपको कुछ याद आ रहा है? लॉर्ड्स जैसी बनावट है, ये आपको दिख रहा होता सामने। लॉर्ड्स के अंदर भी ऐसा ही आपको एक बनावट दिख जाती है आगे की तरफ, जो मीडिया सेंटर होता है, यहाँ पे मीडिया वाले आके बैठते हैं, कमेंटेटर्स आके बैठते हैं, तो ये आपको लॉर्ड्स की थोड़ी सी झलकी देगा, ठीक है। अब देखें इस वेन्यू के ऊपर भी रिसेंटली मैच हुआ था 5 जनवरी को, जी हाँ एक महीने पहले की बात है। सौराष्ट्र वर्सेस झारखंड का मैच था और उस गेम में क्या हुआ था, उस टाइम पे भी पिच पे ग्रास रखी गई थी। जी हाँ, वो मैच की मैंने हाईलाइट्स देखी, वहाँ की मैंने पिच रिपोर्ट देखी थी, तो मैंने वहाँ पे ऑब्जर्व किया पिच एकदम हार्ड थी। जब आप ठोक के देखोगे पिच को तो आपको उस पिच के अंदर एक मजबूती दिखती है और प्लस इस पर ग्रास थी। 142 बना पहली पारी के अंदर, फिर दूसरी पारी के अंदर I mean दूसरी टीम जो बैटिंग करने आती है 578 बनाती है, 4 विकेट के नुकसान पे डिक्लेयर दे देती है, 308 बना। फिर जो टीम बैटिंग करने आई दूसरी 214 बनाती है, 303 बना। और जो टीम फिर बैटिंग करने आई दूसरी 431 बनाती है, 415, 237, 493, 497। तो बहुत अच्छा विकेट रहता है यहाँ पर, आपको रन्स बनते हुए दिखते हैं और एकदम रैंक टर्नर नहीं है पिच, जैसा हमने देखा था पहले इंग्लैंड तो 4-5 स्पिनर्स लेके आ गई थी, बट ऐसा इस मैच में नहीं होगा। ये विकेट है जो बहुत बेहतर है, रन्स बनते हैं इस पर, पेसर्स को हेल्प मिलेगी आ, पहले 2 दिन पे, फिर आपको स्पिनर्स को हेल्प मिलती हुई दिखेगी धीरे धीरे। इस तरह का विकेट रहता है ये। तो आप देखो <coughs> इंडिया आज तक इस वेन्यू के ऊपर 2 ही टेस्ट मैच हुए, एक वेस्ट इंडीज के खिलाफ और एक इंग्लैंड के खिलाफ। तो इंडिया इस वेन्यू के ऊपर वेस्ट इंडीज के खिलाफ जीती थी, इंग्लैंड के खिलाफ इन्होंने ड्रॉ करा दिया था। तो इंग्लैंड भी यहाँ पर एक भी मैच नहीं जीती, बट इन्होंने ड्रॉ कराया था, इनको हार भी नहीं मिली। बैटिंग फर्स्ट 3 मैचेस जीते गए। मैं पिछले 5 मैचेस की बात करता हूँ तो <clears throat> बैटिंग फर्स्ट 3 मैचेस जीते गए और 2 मैचेस ड्रॉ हुए हैं 5 में से, एक भी मैच बैट सेकंड करते हुए नहीं जीता गया है। तो आपको ध्यान रखना है, टॉस जीतो, मैच आपके हाथ में हो सकता है, बैटिंग करो पहले। जो लास्ट टाइम यहाँ पे सौराष्ट्र झारखंड का मैच हुआ था उसमें रन बने थे, 11 विकेट पेसर ने निकाला था और 10 विकेट्स वहाँ पे स्पिनर्स ने निकाले। ओवरऑल विकेट कॉलम मैं पिछले 5 मैच की डेटा बताता हूँ जो पिछले 2-3 साल में खेले गए हैं, उनके अंदर पेसर्स ने 47 विकेट्स निकाला है। राइट आर्म पेसर 32, लेफ्ट आर्म पेसर्स का 15 विकेट है, क्योंकि यहाँ पर जयदेव उनादकट खेलता है, चेतन साकरिया भी बीच में आके खेल के गया था, इस वजह से। स्पिनर्स के 103 विकेट है, जी हाँ। और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स तो भाई साहब ऐसा यहाँ पे पट्टी घुमाई है कि पूछो मत। 78 विकेट्स है लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स के। मैं साइड होता हूँ अच्छे से आपको दिखेगा, दिख रहा हो तो ये देखो 78 wickets left arm orthodox spin के, लेग स्पिन का 5, ऑफ स्पिनर्स का 20 विकेट है। तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का यहाँ पे एक जादू आपको देखने को मिलता है।
ये देखो आप, रिसेंटली जस्ट एक दिन पहले पिच की फ़ोटो मेरे को मिली, जिस पे आप खुद देखें क्या आपको ऑब्जर्व करने को मिल रहा है। देखो आप, ग्रास है, जी हाँ, जिस पिच पे ग्रास है, वरना आमतौर पर आपको एकदम सफ़ेद चादर दिखती है पिच पे, बट यहाँ पर आपको हल्की सी हरी चादर देखने को मिलेगी। चादर मतलब ग्रास देखने को मिलती है, वरना और जो मैचेस में अभी तक दो टेस्ट मैचेस उनके ऊपर आपने देखा होगा, हैदराबाद में हुआ, फिर हम वाईजैक के अंदर गए थे, वहाँ पे कुछ नहीं था भाई पिच के अंदर, ग्रास का नामो निशान ही नहीं था। यहाँ पर आपको ग्रास अच्छी दिखती है। ये देखो, ये दिख रहा है आपको, ये अभी जो पाँच तारीख को सौराष्ट्र वर्सेस झारखंड का रणजी ट्रॉफी का मैच हुआ था, तब की पिच की फोटो है। इतनी ग्रास पिच पे रखी गई थी लास्ट टाइम। ये डे वन है, ये डे टू है, ये डे थ्री है, दिख रहा है। डे थ्री पे भी देखो कितनी ग्रास थी पिच के ऊपर। ये है लफड़ा भाई साहब, ग्रास रह सकती है इस मैच के अंदर। ये स्टेडियम का व्यू है, देख सकते हैं आप, ठीक है ना, लॉर्ड्स जैसा व्यू। ये अच्छा ग्राउंड है यार ये बहुत। इधर भी स्टेडियम है, इधर भी स्टेडियम है छोटा मोटा खेलने के लिए, इधर नेट्स है बहुत सारे, तो बहुत अच्छा क्रिकेटिंग फैसिलिटी है इस वेन्यू के ऊपर। और ये स्पेशल Pitch Report बताना मेरे को कमेंट करके कैसे लगी। शानदार ये मैच होने वाला है, बताइए भाई साहब कौन जीत रहा है इस मैच में, इंग्लैंड या फिर इंडिया?